हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम जानेंगे कि NEET की अंतिम तिथि के बारे में, जो कि 10 मार्च से बढ़ाकर अब 12 मार्च तक कर दी गई, यानी लास्ट डेट जो 10 मार्च था उसे 12 मार्च कर दिया गया है और ये सुप्रीम कोर्ट का फैसला है। तो फ्रेंड्स, ये अगर सब कुछ ये जानना चाहते हैं इस वीडियो में तो शुरू से लेकर अंत तक देखते रहिए, क्योंकि ये वीडियो बहुत ही खास होने जा रहा है, खासकर उन लोगों के लिए जो लोग किसी कारणवश तक अभी NEET को 10 तक मानकर अप्लाई नहीं कर पा रहे थे या कोई इनको दिक्कत हो गई थी नहीं किए, तो उनके लिए दो तीन दिन जो बचा है उसमें बहुत खास अवसर है। तो ये वीडियो शुरू से लेकर अंत तक देखते रहिएगा और साथ ही साथ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा नीचे का रेड बटन दबाकर, और साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर दबा दिए दीजिएगा ताकि जैसे ही कोई वीडियो अपलोड हो हर वीडियो के रिलीज की जानकारी आपके ईमेल के इनबॉक्स में पहुंचती रहे और आप वो वीडियो देखते रहें। और जिन लोगों ने सब्सक्राइब कर रखा है और बेल घंटी को दबाना भूल गए हैं वे केवल घंटी को दबा देंगे, और जिन लोगों ने सब्सक्राइब कर रखा है और बेल आइकन को दबा रखी उनको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं, केवल वीडियो देखें। तो फ्रेंड्स, इससे पहले यह था कि NEET का जो लास्ट डेट था वो तो पहले 10 मार्च था, यानी 10 मार्च तक ही आपको पूरा कंप्लीट कर लेना है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने बुधवार को अब इसे बढ़ाकर 13 मार्च तक शुल्क जमा करने की तिथि कर दी है, यानी 13 मार्च तक आप शुल्क जमा कर सकते हैं। तो ये एक अच्छा अवसर है कि भाई जो स्टूडेंट नहीं अभी तक अप्लाई कर पाए थे उनके लिए वो है अच्छा अवसर, वे अप्लाई कर सकते हैं। और क्योंकि ये दो तीन दिन उनके लिए तो रामबाण की तरह काम करेगा। और फ्रेंड्स, इतना ही नहीं है, अगर मान लीजिए कि किसी कारणवश आप आधार नंबर नहीं आवेदन कर पा रहे थे, तो आधार नंबर नहीं होने की सूरत में अब आप अपने ration card, passport, bank account number इत्यादि का भी डिटेल दे सकते हैं। यानी जिनके पास अगर आधार कार्ड नंबर नहीं बना है या खो गया है या कोई प्रॉब्लम्स हो गई है, वे अप्लाई करने के लिए पासपोर्ट और अपना राशन कार्ड, राशन कार्ड तो आप जानते ही होंगे फ्रेंड्स, गांव देहातों में तो खासा कर प्रचलित है, लोग राशन कार्ड पर खाद लेते हैं और खाद खाने पीने की सामग्री लेते रहते हैं, जैसे आटा, चावल, गेहूं मिलता रहता है। तो वो राशन कार्ड दे सकते हैं या बैंक अकाउंट नंबर देकर डिटेल अपना फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। तो अब ज़्यादा जानकारी के लिए फ्रेंड्स NEET की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पर जानकारी ले सकते हैं। वैसे बहुत ही अच्छा अवसर है, दो तीन दिन बढ़ गया तो काफ़ी आपको फ़ायदा होगा। तो फ्रेंड्स, फटाफट जाकर आप अप्लाई कर दीजिए अगर आपको कोई दिक्कत हुई अभी तक नहीं किए हैं, क्योंकि जो दो तीन दिन बढ़ाई है सुप्रीम कोर्ट ने अवधि, वो काफ़ी अच्छी है उन लो-, लोगों के लिए जो अभी तक अप्लाई नहीं कर पाए हैं स्टूडेंट। तो ये मौका बिल्कुल हाथ से न जाने दें, फटाफट अप्लाई कर दें। अगर आपके कोई सहयोगी मित्र भाई बंधु जो अभी तक नहीं किए हैं उनको भी ये सूचना फटाफट पहुंचा दें। तो इस वीडियो में इतना ही फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ लेटेस्ट जानकारी के साथ। Till then have a nice day and good day.